नमस्कार, कैसे हैं आप सब। सो, आज हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आप एक BBA एंड BMS के एस्पायरिंग स्टूडेंट हैं तो Delhi University आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन किस तरह से बन जाता है। इसके बाद हम लोग बात करेंगे DUJAT 2021 के ऊपर, यानी कि इस बार किस तरह से आपके एडमिशन होने के चांसेस हैं और किस तरह से आपको एडमिशन मिल सकता है शहीद सुखदेव कॉलेज के अंदर। और देखिए, जिस तरह से मैं वीडियो शुरू करने से पहले आपको हमारे कोर्सेज से इंट्रोड्यूस कराता हूँ, तो उसी तरह से अभी भी मैं आपको हमारे कोर्सेज के बारे में बताऊँगा। सो, अगर आप एक BBA, BMS और IPM एस्पायरिंग स्टूडेंट हैं, अगर आप DUJAT का entrance exam क्रैक करना चाहते हैं, अगर आप entrance exam क्रैक करना चाहते हैं IPMAT का, क्राइस्ट यूनिवर्सिटी का, सिम्बायोसिस का, तो आप लोगों के लिए हम लोग क्रैश कोर्स लेकर आए हैं, जिसके अंदर हम लोग आपको 150 प्लस आवर्स के वीडियो लेक्चर देते हैं, जिसके अंदर जीके है, Verbal है, LRDI है एंड Quants है। इसके साथ साथ आपके 150 प्लस टॉपिक टेस्ट होंगे, डाउट सॉल्विंग पोर्टल आपको मिलेगा, 10 plus full length mock test आपके होंगे। जिस तरह से DUJAT का रियल entrance exam होता है, बिल्कुल एग्जैक्ट वैसे ही आपको 10 से ज़्यादा मॉक टेस्ट मिलेंगे। और देखिए, अगर आप 10 से ज़्यादा मॉक टेस्ट अटेम्प्ट कर लेते हो, 150 प्लस टॉपिक टेस्ट आप अटेम्प्ट कर लेते हो, तो आपकी प्रिपरेशन परफेक्ट हो जाएगी। और अभी जो ये एक्सटेंडेड टाइम आपको मिला है, आपके बोर्ड के एग्जाम्स पोस्टपोन हो गए हैं, तो बेस्ट टाइम है प्रिपरेशन करने के लिए। अगर आप हमारे क्रैश कोर्स के अंदर एनरोल करना चाहते हो तो whatsapp number मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दिया है, आप हमें वहां पर मैसेज कर सकते हैं, हम लोग आपको Demo वीडियो सेंड कर देंगे। और अगर आपको Demo वीडियोस पसंद आती है तभी आप कोर्स के अंदर एनरोल कीजिएगा। whatsapp number डिस्क्रिप्शन के अंदर है। और देखिए, अगर आप मुझसे पूछेंगे कि फैकल्टी कौन है, तो 75% जो कोर्स है वो सौरभ कोठारी सर आपको पढ़ाएंगे, जो खुद शहीद सुखदेव कॉलेज के एलुमनाई हैं, 7 टाइम्स IIM call holder हैं, जो खुद DUJAT टॉपर हैं। सो बेस्ट फैकल्टी आपको मिलने वाली है। आप हमें व्हाट्सएप कर दीजिए अगर आप DUJAT क्रैक करना चाहते हैं तो। आप हमें व्हाट्सएप करेंगे, हम लोग आपको Demo वीडियो सेंड करेंगे, देन डेमो देखो, अगर आपको सही लगता है तभी आप क्रैश कोर्स के अंदर एनरोल करो। तो चलिए अब बात करते हैं कि अगर आप एक BBA एंड BMS के एस्पायरिंग स्टूडेंट हैं तो Delhi University आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन किस तरह से बन जाता है। सबसे पहली चीज शहीद सुखदेव कॉलेज की वजह से, क्योंकि देखिए शहीद सुखदेव कॉलेज जो है वो इंडिया का नंबर वन कॉलेज है आपके BBA एंड BMS के लिए। एंड वो जो कॉलेज है, अगर आप उसके अंदर एडमिशन लेना चाहते हो तो आपको DUJAT का entrance exam देना होता है, जो कि Delhi University joint admission test है। जो आप उसको क्रैक करते हैं तभी आप शहीद सुखदेव कॉलेज के अंदर एडमिशन ले सकते हैं। और देखिए, एक जो कॉलेज होता है वो किस तरह से पॉपुलर होता है, वो होता है उसकी प्लेसमेंट्स की वजह से, उसके एक्सपोजर की वजह से, वो होता है आ, उसकी फीस स्ट्रक्चर की वजह से। तो अगर हम सब चीज़ों को मिलाकर देखें तब हमें पता चलता है कि number one college Shaheed Sukhdev college है और उसमें एडमिशन लेने के लिए आपको Delhi University के अंदर आना होगा। सो सबसे पहला पॉइंट हमारा बन जाता है शहीद सुखदेव कॉलेज की वजह से। दूसरा हमारे पास जो पॉइंट है हमारा वो है नंबर ऑफ कोर्सेज, अब देखिए अगर आप DUJAT का entrance exam देते हैं तो सिर्फ और सिर्फ BBA के अंदर आपका एडमिशन नहीं होता, बल्कि तीन कोर्सेज के अंदर आपका एडमिशन होता है, जिसके अंदर आपका BBA है, BMS है एंड लास्ट आपका BBE है, यानी कि bachelor of business economics, bachelor of management studies and bachelor of business administration in FIA, financial investment analysis. तो देखिए आपके पास तीन तीन कोर्सेज के ऑप्शन होते हैं अगर आप DUJAT देते हैं तो। और अगर मैं बात करूं इन तीन कोर्सेज की तो आपके पास बहुत सारे कॉलेजेस के ऑप्शन होते हैं जो Delhi University आपको ऑफर करता है। अगर मैं बात करूं क्राइस्ट यूनिवर्सिटी की तो देखिए वहां पर पांच कैंपस है, जिसके अंदर से मेन कैंपस जो है वो बेंगलोर का कैंपस है, जो मेन कैंपस है। इसके बाद अगर मैं बात करूँ दूसरे जैसे कि सिम्बायोसिस की तो उनके भी डिफरेंट डिफरेंट कैंपसेस हैं, लेकिन इतने सारे कॉलेजेस के ऑप्शन जो है वो Delhi University आपको देता है, जो अच्छे कॉलेजेस हैं। आप BBA में एडमिशन ले सकते हो, BMS में ले सकते हो, BBE के अंदर ले सकते हो। Number one college again Shaheed Sukhdev college है, उसके बाद केशव महाविद्यालय दीनदयाल उपाध्याय का ऑप्शन आपके पास होता है। देन उसके बाद आपके पास सीवीएस का ऑप्शन होता है, गार्गी कॉलेज का ऑप्शन आपके पास है, Guru Gobind Singh college of commerce का ऑप्शन आपके पास है, एसजीटीबी खालसा का ऑप्शन आपके पास है। तो इतने सारे टॉप के जो इंस्टीट्यूट्स हैं आप उन सभी के अंदर एडमिशन ले सकते हैं DUJAT का entrance exam देकर। सो आई होप थोड़ी थोड़ी चीज़ें आपके क्लियर हो गई होंगी कि BBA BMS के लिए Delhi University परफेक्ट क्यों है। अब हम बात करते हैं हमारे थर्ड पॉइंट की, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, और सबसे इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि वो जो पॉइंट है वो है फीस स्ट्रक्चर का। अब देखिए अगर आप BBA करना चाहते हो आईपी यूनिवर्सिटी से तो काफ़ी सारे कॉलेजेस हैं, लेकिन उनकी जो फीस है वो लगभग लगभग sixty thousand per annum, seventy thousand per annum इतनी है। अगर मैं बात करूँ क्राइस्ट यूनिवर्सिटी की तो एक लाख के आसपास फीस है। अगर मैं बात करूँ नारसे मोंजे की तो और ज़्यादा उसकी फीस है। अगर मैं आईपीएम की बात करूँ, आईआईएम्स की, तो उनकी फीस फिर अट्ठाईस लाख से तीस लाख फीस है। लेकिन अगर मैं बात करूं Delhi University की तो देखिए जितने भी कॉलेजेस Delhi University के अंदर BBA, BMS और BBE करवाते हैं उनके अगर मैं फीस स्ट्रक्चर की बात करूं तो आपको फोर्टीन थाउजेंड से लेकर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के बीच सभी कॉलेजेस की फीस मिल जाती है पर एनम की। सो आई होप बिल्कुल क्लियर हो गई होगी ये बात कि किस तरह से BBA एंड BMS के लिए Delhi University परफेक्ट है। अब देखिए Shaheed Sukhdev college number one college है, लेकिन अगर मैं उसकी फीस स्ट्रक्चर की बात करूं तो वही बीस हज़ार से बाईस हज़ार के आसपास आपका फीस स्ट्रक्चर है पूरे एक साल का। आपको सिर्फ एक साल में इतनी ही फीस पे करनी है और आप पूरे साल वहां पर पढ़ाई कर सकते हैं। सो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है फीस स्ट्रक्चर का। इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट हमारे पॉइंट की जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और वो है एक्सपोजर। अब देखिए अगर मैं प्लेसमेंट्स की बात करूँ शहीद सुखदेव कॉलेज के अंदर, और हाँ एक्सपोजर का मतलब यही है कि जो भी आप फ्यूचर के अंदर बनना चाहते हो, क्या आप आपको वो जो आपका इंस्टीट्यूट है वैसा एनवायरनमेंट दे पा रहा है। तो देखिए अगर मैं एक्सपोजर की बात करूं तो शहीद सुखदेव कॉलेज के अंदर बहुत, मतलब सिर्फ शहीद सुखदेव नहीं, जितने भी कॉलेजेस हैं उन सभी के अंदर Delhi University में क्या होता है कि बहुत सारे स्पीकर्स आते हैं। जो भी आप बनना चाहते हैं, जो भी आपका ड्रीम है, उस फील्ड के अंदर सक्सेसफुल हुए लोग आपके कॉलेज के अंदर आते हैं, फिर वो स्पीच देते हैं और मतलब बहुत सही एक्सपोजर आपको मिलता है। Delhi University के अंदर बहुत सारी सोसाइटीज़ हैं, डांस की अलग है, सिंगिंग की अलग है, इसके अलावा मार्केटिंग की अलग होती है, कॉमर्स की अलग है, तो हज़ारों सोसाइटीज़ Delhi University के अंदर आपको मिल जाती हैं। तो उसके अंदर क्या होता है, आपको एक अलग एक्सपोजर मिलता है, वहाँ पर स्पीकर सेशंस होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट इवेंट्स होते हैं। तो एक्सपोजर के मामले में Delhi University को कोई भी बीट नहीं कर सकता है। तो इसीलिए एक्सपोजर के मामले में भी Delhi University बेस्ट है। तो अगर आप BBA and BMS करते हैं तो एक्सपोजर भी आपको काफ़ी सही मिलने वाला है। अगर मैं बात करूं प्लेसमेंट्स की, तो देखिए नो डाउट यार शहीद सुखदेव कॉलेज के बारे में आप सभी को पता है। तो देखो मैं भी कंपेयर करता हूँ। सबसे पहले हम कंपेयर करते हैं आईआईएम इंदौर को। तो देखिए आईआईएम इंदौर का तो यार बहुत ज़्यादा पैकेज है आईपीएम के लिए, उसके अंदर तो आपको फिफ्टी लाख पर एनम भी जाता है हाईएस्ट पैकेज। और अगर मैं बात करूँ आईआईएम रोहतक की, तो उसका जो आपका हाईएस्ट पैकेज होता है वो भी थर्टी एल पी ए तक चला जाता है, एवरेज पैकेज ट्वेंटी एल पी ए रहता है। तो देखो जब आप अट्ठाईस से तीस लाख रुपए दे रहे हो और आपको इतना पैकेज मिल रहा है। दूसरी तरफ अगर मैं बात करूं शहीद सुखदेव कॉलेज की, तो इसका भी हाईएस्ट पैकेज चला जाता है बीस लाख पर एनम तक, ट्वेंटी लाख पर एनम तक। तो आप सोच कर देखिए, एक तो आपको उतनी ज़्यादा फीस पे करनी पड़ रही है और उसके बाद आपको पैकेज मिल रहा है। लेकिन अगर आप शहीद सुखदेव कॉलेज के अंदर हैं, आप सिर्फ बीस से बाईस हज़ार अपनी फीस पे कर रहे हो और उसके बाद अगर आपको वो हाईएस्ट पैकेज मिल जाता है ट्वेंटी एल पी ए का, तो कितना सही है। और मतलब मैं हाईएस्ट पैकेज की बात कर रहा हूँ, मैं एवरेज पैकेज की बात नहीं कर रहा। एवरेज हो सकता है आपका टेन एल पी ए तक हो, इलेवन एल पी ए तक हो, लेकिन हाईएस्ट ट्वेंटी एल पी ए है। सो अगर आप इतनी फीस पे कर रहे हो और आपको पैकेज मिल रहा है इतना, तो फिर क्या कमी है भाई। मुझे तो लगता है कि सबसे सही है। सो, अगर आप BBA and BMS कर रहे हो तो Delhi University को अपने टारगेट के अंदर ज़रूर रखो। DUJAT का entrance exam आप ज़रूर दो। और अगर आप DUJAT क्रैक करना चाहते हो तो हम लोगों ने अपने क्रैश कोर्स लॉन्च कर दिए हैं। आप लोग हमें व्हाट्सएप कर दीजिए, हम लोग आपको डेमो वीडियो सेंड करेंगे। अगर आपको डेमो वीडियो सही लगती है तो आप क्रैश कोर्स में एनरोल कर सकते हैं। whatsapp number डिस्क्रिप्शन के अंदर मैंने डाल दिया है। अब हम बात करते हैं DUJAT की। तो देखिए बेसिकली DUJAT का मतलब है Delhi University joint admission test. जब आप ये entrance exam देते हैं तो तीन कोर्सेज में आपको एडमिशन मिलता है, BBA, BMS और BBE. इसकी एलिजिबिलिटी ही ये है कि आपके बेस्ट ऑफ फोर जो मार्क्स है, एक तो वो कैलकुलेट होते हैं जिसको 35% की वेटेज मिलती है, और दूसरा आपका DUJAT होता है जिसको 65% की वेटेज मिलती है, और दोनों को मिलाकर ऐसा फ्रेमवर्क बनाया जाता है कि आपको पता चलता है कि आपका एडमिशन होगा या फिर नहीं होगा। और DUJAT देने के लिए आपके पास ट्वेल्थ क्लास में मैथमेटिक्स एंड इंग्लिश होना कंपलसरी है। मैथ्स की जगह अगर आपके पास स्टैट्स भी था, स्टैटिस्टिक्स, तो भी उससे चल जाएगा, लेकिन आपके पास मैथ्स और स्टैट्स में से एक होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी आप एलिजिबल होंगे DUJAT के लिए। सो अगेन DUJAT को 65% की वेटेज मिलती है, ट्वेल्थ क्लास की परसेंटेज तो 35% की, देन दोनों को मिलाकर पता चलता है कि आपको एडमिशन मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। DUJAT का जो एग्जाम पैटर्न है वो आपका GK, verbal, LR, logical reasoning and quants, quantitative aptitude है। और इसके अंदर जो Quants का सेक्शन है उसके अंदर एक सेक्शन है हायर मैथमेटिक्स का, तो वो भी आपका आता है। तो हम लोग आपको जो प्रिपेयर कराएंगे वो सारा प्रिपेयर कराएंगे, एक भी टॉपिक आपका मिस नहीं होगा। और जो 75% कोर्स है जो सौरभ कोठारी सर का है, जो खुद DUJAT के टॉपर हैं, शहीद सुखदेव कॉलेज के एलुमनाई हैं, सो बेस्ट फैकल्टी आपको मिल रही है।
और देखिए अगर मैं बात करूं कि इस बार क्या होने के चांसेस हैं तो देखो इस बार बेशक CUCET हो या फिर DUJAT हो, लेकिन अगर आप बिजनेस एंड मैनेजमेंट का पूरे इंडिया का कोई भी entrance exam उठाकर देखते हैं तो उसका जो सिलेबस होता है वो वही होता है, GK, Verbal, LRDI and Quants. तो इसके अलावा कुछ भी नहीं आने वाला है। CUCET हो या फिर DUJAT हो, आपको उससे कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए, आपको अपनी प्रिपरेशन शुरू करनी चाहिए। सो, वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। I hope काफ़ी सारे आपके डाउट्स क्लियर हुए होंगे। अगर आप क्रैश कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो whatsapp number जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप हमसे वहाँ पर डेमो वीडियोस मांग सकते हैं, हम आपको डेमो वीडियोस देंगे। अगर आपको सही लगता है तभी आप क्रैश कोर्स ज्वाइन कीजिएगा। सो वीडियो देखने के लिए uh, शुक्रिया।